नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel NKP production में। और आज मैं अपडेट लेकर के आया हूँ जो Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से परीक्षा कराई जा रही है उसके लिए। आपको बता देना चाहेंगे कि आपका Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त परीक्षा, जिसे आप पंद्रह तक उसे रजिस्ट्रेशन के लिए लिया गया था कि पंद्रह तक ही आपका आवेदन का डेट दिया गया था, लेकिन अब उसकी डेट को आगे एक्सटेंड कर दी गई है। मैं अभी आपको नोटिस भी दिखाने वाला हूँ कि नोटिस क्या निकल के आया है, उसमें क्या डेट है, पूरा फुल डिटेल के साथ मैं आपको बताने वाला आया हूँ। और जो अप्लाई नहीं कर पाए हैं उनको अप्लाई करने में दिक्कत हो रही है, उसके लिए भी आज मैं एक डेमो करके आपको दिखाने वाला हूँ, उसके उसको भी आप देखेंगे। पूरा डिटेल तो नहीं, लेकिन फिर भी कोशिश करेंगे कि आपको पूरा डिटेल पता चल पाए ताकि आपको फॉर्म को भरने में दिक्कत ना हो। तो चलिए आप पूरे अंत तक वीडियो में देखते रहिएगा। उससे पहले क्विक न्यूज़ दे दें कि आपको रजिस्ट्रेशन जो है, रजिस्ट्रेशन 21 फरवरी तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। वहीं आपको बता दें ट्वेंटी थर्ड फरवरी तक आप पेमेंट कर सकते हैं। 25 फरवरी तक आप पेमेंट, फ़ोटो और सिग्नेचर को अपलोड करने का डेट है। और वहीं अगर आपको उसमें किसी तरह का मिस्टेक हो जाती है तो एडिटिंग करने की जो डेट है वो 26 से लेकर के 28 तक का दी गई है। अब आगे नोटिस के बारे के साथ में बताते हैं और लिंक के साथ में बताते हैं आप उसको अप्लाई भी कैसे कर सकते हैं। जो व्यक्ति ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं वो आराम से इस पर अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये नोटिस निकल करके आया है और जो नोटिस निकल के आया है चौदह फरवरी को निकल करके आया है, जो आपके सामने है कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तिथि जो है वो इक्कीस दो दो हज़ार बाईस मिडनाइट, मतलब बारह बजे तक के लिए, रात बारह बजे तक के लिए आपका ऑनलाइन आवेदन स्वीकृत की जा रही है। वहीं आपको बता देना चाहेंगे कि परीक्षा शुल्क जो है उसका पेमेंट करने की तिथि तेईस तक है, फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने की पच्चीस तक है, और आपका जो है ऑनलाइन आवेदन जो है आप कर रहे हैं उसका आवेदन अगर गलत होता है तो एडिटिंग करने का 26 से लेकर के 28 तक है। ये रहा आपके पास में। और आपको फिलअप कैसे करना है मैं इसका भी जानकारी आपको दे देना चाहूँगा और आपको बता देना चाहूँगा। सबसे पहली बात है कि ये आपका ग्रेजुएशन बेसिस पे है, ग्रेजुएशन जिनका कंप्लीटेड है वही इस पर अप्लाई कर सकते हैं। आपको बता देना चाहेंगे उसमें कि आपको एस टी एस सी के लिए पचास रुपये लग रही है, बाकी सब के लिए सौ रुपया मात्र इसका रजिस्ट्रेशन चार्ज लग रहा है। तो दोस्तों सबसे पहली बात है आपको Jharkhand स्टाफ कमीशन का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आना है। जैसे ही आप इसको सर्च करके आते हैं, JSSC का आप सर्च करके जैसे आते हैं, यहाँ पे देखिए आपको डेस्कटॉप व्यू दे रहा होगा ऑप्शन, एक डेस्कटॉप व्यू कर लीजिएगा तो आपको पूरा व्यू इसमें क्लिक आपको दिखेगा। तो ये रहा Jharkhand स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का ये साइट है, जिसमें आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर अप्लाई करने का ऑप्शन दिया होगा, अप्लाई एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इसमें क्लिक करते हैं, देखिए अभी जो जो अभी अप्लाई जो अप्लाई के लिए ऑप्शन दिया हुआ है उसके लिंक यहाँ पर दिया हुआ है। तो आपको बता दें जैसे कि J D L C C E और G J G G L C C E दो हज़ार इक्कीस और Jharkhand scientist assistant competitive examination भी हो रही है। लेकिन अभी हम इसकी बात कर रहे हैं तो अब हम अप्लाई नाव पर आ जाते हैं। जैसे ही अप्लाई नाव पर आते हैं, ओके का ऑप्शन आएगा, ओके ओके कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर आपका दो तरह का दिया गया है, जो आपको बता देना चाहेंगे कि आपका देखिए यहाँ पर आठ मार्च से जो है आपका एक है जो क्लोजिंग डेट है आठ मार्च का, और ये जो चौदह जो आपको दिख रहा है मिडनाइट, ये आपका एक्सटेंड कर गया है। आपको यहाँ अप्लाई करने का ऑप्शन दिया गया है, इसमें आप क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, देखिए इस तरह का साइट आपका खुलेगा। जो स्टूडेंट लॉगिन नहीं किए हैं, मतलब कि जो अप्लाई अप्लीकेंट करना चाहते हैं लॉगिन नहीं किए हैं, वहाँ से पहले रजिस्ट्रेशन कीजिए आप अपना। यहाँ पर जैसे क्लिक करते हैं आपका रजिस्ट्रेशन के लिए ये खुलता है। देखिए आप जैसे कि इसमें रजिस्ट्रेशन आप जैसे कर देते हैं, रजिस्ट्रेशन में आपको क्या क्या मांगता है, सबसे पहली बात है देख लीजिए। पेमेंट किए नहीं, पहले अगर भरे होंगे तो येस होगा, नहीं तो फिर नो होगा, तो फिर नो। उसके बाद में फिर रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो अगर आप भरे होंगे तो, नहीं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। और जिस तरह से आपका इसमें डिटेल मांगा जा रहा है, ये नॉर्मल आपको सभी को आती है कि कैसे आपका करना है कैसे नहीं करना है। इसमें आपको बता देना है 2019 के बाद का जितने हैं आपका जाति और आवासीय जो दो उन्नीस दो हज़ार उन्नीस के बाद का जो है उसको कंसीडर किया जाएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ये रहा प्रोसीड्योर। जैसे आप इसमें करते हैं आपको एक यूजर आईडी और पासवर्ड क्रिएट हो जाएगा जो आपको एसएमएस द्वारा आपको प्राप्त हो जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे ही प्राप्त हो जाएगी आपको लॉगिन करना है। तो यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है, लॉगिन में क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन में क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पर आपको दे रहा है, आपको जैसे ही लॉगिन करते हैं देखिए 2019 के बाद से विज्ञापित जितना है उसके बाद में कोई दिक्कत आपको नहीं है। यहाँ एप्लीकेशन नंबर डालिएगा, पासवर्ड डालिएगा और पिन कोड डालिएगा। जैसे ही डालते हैं लॉगिन आपका हो जाएगा। यहाँ से लॉगिन करने के बाद में आपका रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी वहाँ दिखेगा, पेमेंट करने का ऑप्शन देगा। वहाँ पर आपको आ, आपका पूरा डिटेल और भी मांगेगा तो वो वो भर दीजिएगा। उसके बाद पेमेंट करने का ऑप्शन देगा। पेमेंट करने में लोगों को दिक्कत कब होती है आपको बता देना चाहेंगे, जब आप फॉर्म को अप्लाई करते हैं, रजिस्ट्रेशन करते हैं, उसके 24 आवर के बाद में आपको पेमेंट करने की ऑप्शन आती है। तो घबराएंगे नहीं कि, कि फॉर्म भर दिए हैं लेकिन पेमेंट नहीं हो रहा है। तो पेमेंट के लिए आपको थोड़ा वेट करना होगा, 24 आवर तक वेट कीजिएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, पेमेंट की ऑप्शन जैसे आती है आप सौ रुपये का पेमेंट करेंगे। उसके बाद में फिर थोड़ा वेट करना होगा, उसके बाद में आपको फ़ोटो और सिग्नेचर को अपलोड करना है। इसलिए आपको देखिए डेट में भी आपका गैपिंग दिया गया है कि पेमेंट के लिए तेईस है, फ़ोटो और साइन के लिए पच्चीस है। मतलब कि जैसे ही पेमेंट करते हैं, पेमेंट के ट्वेंटी फोर आवर के अंदर में फिर से आपका अप्रूवल होगा। उसके बाद में आप फ़ोटो और सिग्नेचर को अपलोड कर पाइएगा। उसके बाद में फाइनल आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं अपना फॉर्म को। आ, और किस चीज़ पे आपको वीडियो चाहिए बताइएगा ज़रूर, मैं सब सभी तरह का वीडियो आपके सामने लाने के लिए तैयार हूँ। और सभी तरह के आपका जिस तरह से के जॉब नोटिफिकेशन आती है आपको यहाँ से मिलेगा। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।